हाय और आज हम बनाएंगे dakor का फेमस instant gota बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने instant इस तरह से पैकेट मिलता है, dakor का gota बनाने का मिक्स मिलता है, उसे मैंने ले लिया है। तो हम देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। एकदम टेस्टी बनेगा ये gota और एकदम से झटपट से ही बन जाएगा। तो इसके पीछे सारे लिखे हैं कैसे कैसे बनाना है, तो आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। तो चलिए हम इसमें से पाउच निकाल लेते हैं और इसे हम तोड़ के इसके एक बाउल में डाल लेंगे इसको, मिक्स को। और इसके अंदर एक चटनी का मिक्स भी है, उसे हमें निकाल लेंगे, उसे चटनी भी बनाएंगे अलग से हम उसमें, वो भी मैं दिखाऊंगी आपको। तो इस तरह से पाउच आता है, उसे हमें रख देंगे। और एक साइड में मैंने तेल गरम करने की भी रख लिया है। तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे बनाना है। मैंने 250 एम एल का कप में मैंने पानी ले लिया है, या तो फिर आप इस तरह से ग्लास की हेल्प पे से हेल्प से मैं आज ग्लास से बताऊंगी आपको, तो जल्दी हो जाए आपको, इसलिए जिसके पास मेजरिंग कप नहीं है उनके लिए इस तरह से ग्लास में एक गिलास पानी ले लीजिए और इसमें हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है। एक साथ में हमें सारा पानी ऐड नहीं करना है, नहीं तो इसमें गुठलियाँ गिर जाएगी। तो इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करते जाना है। सारा पानी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स कीजिएगा। तो इसे मिक्स करके हमें 15 मिनट के लिए छोड़ लेंगे, इसे रख के हमें रख लेंगे अच्छे से बैटर फूल जाने के लिए। तो चलिए हम चटनी बना लेते हैं। चटनी के लिए हमें मेजरिंग कप है तो उसका आप आधा कप पानी ले लीजिए, या तो फिर 100 मिली जितना पानी आप ले लीजिए। और उसके अंदर हमें 80 ग्राम जितना गुड़ ले लेना है। गुड़ के बदले आप शुगर ऐड करना चाहते हैं तो वो भी 80 ग्राम ले सकते हैं। तो जो हमारा चटनी का जो ये पाउच है, मिक्स है, उसे हम इसमें ऐड कर लेंगे सारा। और इसे एक बार ही हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे हमें बॉईल करने के लिए रख लें। जब तक अच्छे से बॉईल ना हो जाए तब तक, या तो फिर जब तक से हमारा गुड़ जो है वो अच्छे से घुल ना जाए इसके अंदर, तब तक हमें इसे करना है, मेल्ट ना हो जाए तब तक। तो चलिए हम इसे अच्छे से बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं अच्छे से हो चुका है, बॉईल आ गया है और हमारा गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो हम गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे। तो अब चटनी रेडी हो चुका है हमारा। तो चलिए हमारा बैटर भी देख लेते हैं। बैटर आप देख सकते हैं अच्छे से फूल चुका है। तो हम इसका gota बना लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगते हैं तो Please Like और Share कर दीजिए, और Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe करके मुझे सपोर्ट कीजिए और आगे भी बताते रहिए आप कौन सा वीडियोस देखना चाहते हैं। और उस आगे जो बेल बटन आएगा उसमें आप क्लिक कीजिएगा, ऑल वाला बटन क्लिक कीजिए तो ही मैं आगे जो वीडियोस डालूंगी तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलेगी। तो चलिए हम gota इसमें डाल लेते हैं। मीडियम फ्लेम पे हमें गैस रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना है। हाई फ्लेम पे करोगे तो ऊपर से जल्दी से ब्राउन कलर आ जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पे ही इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है।
तो है ना एकदम instant अपने dakor का फेमस gota एकदम रेडी हो गया है। जल्दी से आपको भूख लगता है तो शाम को तो आप इस तरह से बना के खा सकते हैं। तो इस तरह से हमें मैं मीडियम फ्लेम पे रख के इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और इसके साथ में आप चटनी और हरी मिर्ची को भी फ्राई कर लीजिए अगर आप खाना चाहते हैं तो। और उसके बाद में आप ऑनियन को भी स्लाइस में कट करके इसके साथ में सर्व कीजिए। एकदम टेस्टी और बनेगा हमारे dakor का फेमस gota। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में मुझे बताना आगे आप कौन सा वीडियोस देखना चाहते हैं, मैं आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगी। इस तरह से हमारे गोटास रेडी हो गए। इस तरह सारे गोटास में बना लूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए stay safe and stay healthy. Bye friends.